हलो दोस्तों तो ये नई सिरीज हम स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम डेली एक यूदिशनेक पेपर उनका क्वेशन देखेंगे जो की रीसेंट इयर्ज में आया है और जैसे कि आप सबको पता है सबसे ज़्यादा important topic जो हमारा teaching aptitude में वो है levels of teaching और आप देख सकते हैं आज हमारे सामने एक question है आईए हम इसको solve करते हैं तो यहां question में पूछ रहा है कि इन में से कौन से जो features लिखे हैं वो reflective level of teaching को प्रदर्शित करते हैं चार-पांच points दिये है multiple option वाला यह question है पहला point दिया हुआ है कि students learn by understanding the facts and information यानि कि students जो है वो तत्यों से और सुचनाओं को देखके उन्हें समझ के पढ़ाई करते हैं B point कह रहा है teaching जो है कुछ और नहीं है nothing but learning the subject by road road का मतलब होता है red के subject को पढ़ना यही teaching का तात पर है C point कह रहा है development of problem solving ability यानि कि problem solving ability जब develop होती है किसी student के अंदर तो वो reflective level of teaching है या D point कहता है students original thinking and creativity abilities यानि कि जो creativity है student के अंदर जो उसकी thinking power है यह actually reflective level of teaching होती है और E point कहता है pupils कभी-कभी pupils भी कह सकते हो student भी कह सकते हो same बात है pupils are kept in strict discipline and cramming is insisted यानि कि बहुत strict अनुसाशन में रखा गया है शिश्यों को या students को और cramming, cramming का मतलब same होता है road learning इस पे बहुत जादा insist किया जा रहा है या जोर दिया जा रहा है तो अगर आपने मेरे से पढ़ा है तो इस प्रकारिंग question आप बहुत आराम से कर लेंगे और पहले भी और अभी भी इस बार भी आप देख सकते हो जो मैंने आपको formula इनको solve करने का बताया है same to same वही काम कर रहा है तो दोस्तों आप सबको पता है भाई कि level of teaching तीन प्रकार का होता है एक है हमारा memory level जो सबसे नीचे का होता है उसके उपर होता है understanding level और सबसे उपर होता है reflective level और मैंने आप लोगों को बताया है बहुत shortcut तरीके से आप समझ सकते हो कि किसका answer क्या होगा देखो memory level की जो main बात होती है मैंने आपको शब्द पहले ये दिये है road करना या cram करना कोई भी चीज़ जब आप रट के अपने दिमाग में डालते हैं तो वो memory level teaching कहलाती है understanding वाली teaching में हमने बात करी है क्या main point होता है कि अपने शब्दों में अपने शब्दों में बोल पाना या examples दे पाना ये निशानी होती है understanding level of teaching की और तीसरी चीज़ की हमने बात की थी कि reflective level की क्या keywords होते हैं क्या निशानिया होती है सबसे पहला problem को solve करना और दूसरा है creativity या critical thinking ये शब्द अगर आपको समझ में आ जाते हैं तो आप कोई भी ये सवाल कर सकते हैं और सही answer तो आप निकाली लेंगे लेकिन जो बाकी के सारे points लिखके हैं इनके भी answer आप सही से बता देंगे तो चलिए ये आपको समझ में आ गया आईए अब देखते हैं कि one by one तो ए point है आपे students learn by understanding the facts and information यहाँ पे understanding शब्द आ गया यानि ये reflective level नहीं understanding level का statement है बी point देखें teaching जो है क्या है wrote है wrote का मतलब क्या हो गया रटना यानि कि ये memory level का point है development of problem solving skills जैसे मैंने guys आपको यहाँ बताया problem solving creativity critical thinking ये सारे शब्द clearly बताते हैं ये reflective level का point है original thinking और creative abilities पे ध्यान दिया जाना again ये भी reflective level का point हो जाएगा अगेन यहाँ पे आ रहा है cramming करना strict discipline में रखना ये सारे के सारे point है memory level से related तो कभी भी previous question की analysis करें ध्यान दें केवल सही option देखके आगे नहीं बढ़ जाना हमें सारे के सारे options की analysis करनी होती है तब जाके हम एक true तरीके से previous questions को समझ पाते हैं तो यहाँ पे answer हो जाएगा C and D और इसी के साथ I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा आपके सामने कोई भी question आएगा levels of teaching का आप बड़े अराम से उसको कर लेंगे इसके लावा previous questions पे अगर आप mock test चाते हैं तो हमारा group जरूर से join कर लें telegram पे कुमार भरत नाम से आप search करेंगे आपको मिल जाएगा यहाँ पे हम free notes, daily lectures लेते हैं उनके free notes आपको PDF के रूप में मिलते हैं प्लस जो previous year questions हैं वो बहुत ही interactive तरीके से mock test के form में आपको मिलते हैं और वो भी कोई ऐसे वैसे पाल्टू के questions नहीं, previous year questions मिलते हैं along with reference की कौन सा question, किस year में आया था और क्यों आपको इसे prepare करना चाहिए तो यह जो चीज है यह आपके लिए है totally free और कोई भी person या कोई भी platform यह सुविधा आपको provide नहीं करा रहा है और इस बार कई बच्चों ने इन previous year questions को लगा के mock test के रूप में अपनी preparation की है और उन्होंने आके बताया है कि जो भी पढ़ाया है सब कुछ उसके अंदर से ही आ रहा है तो जरूर से इस group को join करें और मिलते हैं फिर कल एक नए question के साथ तब तक के लिए सभी को bye और take care कर दो दूब है